नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र, Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे वृश्चिक लगन में शुक्र का जो रोल होता है वह किस प्रकार का होता है। मतलब वृश्चिक लगन के हर एक भाव में या फिर हर एक राशि में शुक्र का जो प्रभाव होता है वह किस प्रकार का होता है, सभी के बारे में डिटेल में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इस चैनल पर मेष लगन से लेकर मीन लगन तक, तक मीन लगन तक जो सभी बारह लगन है, इन सभी बारह लगन में शुक्र का जो प्रभाव होता है वो किस प्रकार का होता है, इस विषय पर वीडियो अपलोड हो रहे हैं, आप उसका आनंद जरूर लीजिए। तो आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे वृश्चिक लगन के बारे में। सबसे पहले ये बात बहुत महत्वपूर्ण है कि शुक्र जो है वो वृश्चिक लगन के लिए कितना महत्वपूर्ण ग्रह होता है, क्योंकि हर एक लगन के लिए जो ग्रह होते हैं वो अशुभ भी हो सकते हैं या फिर शुभ भी हो सकते हैं। अमूमन तौर पर हम ये सोचते हैं कि शुक्र जो ग्रह है ये नैसर्गिक शुभ ग्रह है, लेकिन वृश्चिक लगन के लिए वो शुभ फलदायी माना नहीं जाता, क्योंकि यह जो ग्रह है यह ग्रह आपके लगन का मतलब वृश्चिक लगन का यह जो इसके व्यय भाव में तुला राशि आती है तो व्ययेश भी है और सप्तमेश भी है। तो इस लिहाज से अगर देखा जाए तो जो शुक्र ग्रह है वो वृश्चिक लगन के लिए अशुभ फलदायी माना जाता है। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात, यह सबसे महत्वपूर्ण ग्रह है विवाह सुख के लिए। तो हर एक राशि में या फिर हर एक स्थान में इसका जो प्रभाव है वो किस प्रकार से मिल सकता है, इसके बारे में चर्चा अब हम शुरुआत करते हैं। जैसे कि अगर यह जो शुक्र है यह आपके प्रथम भाव में या फिर लगन भाव में होगा तो उसका जो प्रभाव होगा वो किस प्रकार का होगा। देखिए, जैसे ही शुक्र अगर आपके लगन के भाव में और वृश्चिक राशि में होगा तो ऐसे जो व्यक्ति होते हैं उनका जो व्यक्तित्व होता है वो काफी अच्छा होता है। अमूमन तौर पर यह भी देखा जाता है, करीबन कॉमनली अगर आप देखोगे तो वृश्चिक लगन के जो व्यक्ति होते हैं वो बहुत ही सुंदर, बहुत ही खूबसूरत होते हैं। मतलब हर एक वृश्चिक लगन के बारे में यह कहा जा सकता है कि वृश्चिक लगन के जो व्यक्ति होते हैं उनका जो व्यक्तित्व होता है, उनका जो इंप्रेशन होता है वो काफी अच्छा देखा जा सकता है। हालांकि वृश्चिक लगन के जो व्यक्ति होते हैं वो थोड़ा सा इनका जो मिजाज होता है वो थोड़ा सा अलग होता है, अपनी बात पर अड़े हुए रहते हैं और थोड़े से सिक्रेटिव नेचर होते हैं, सामने वाले व्यक्ति पर जल्दी से विश्वास नहीं करते, ये सभी बातें होती है। लेकिन काम करने का जो दमखम होता है उनमें काफी अच्छा देखा जाता है। थोड़ा सा वृश्चिक लगन के जो व्यक्ति होते हैं शॉर्ट टेम्पर्ड होते हैं, इनकी जो वाणी होती है कभी कभी तीखी देखी जा सकती है, लेकिन रहन सहन इनका काफी अच्छा देखा जा देखा जा सकता है। और जैसे अभी मैंने कहा कि इनका जो सौंदर्य होता है वो भी काफी अच्छा होता है। अगर लगन भाव में शुक्र है तो ये जो सौंदर्य की जो मैंने बात की वो काफी ज्यादा हो सकती है, बहुत ही ज्यादा सौंदर्य या फिर फोटोजेनिक चेहरा जिसे हम कहते हैं वो हो सकते हैं। उसी प्रकार इनका जो रहन सहन होता, होता है वो काफी अच्छा देखा जा सकता है, नीट एंड क्लीन, और इनकी जो फैशन का जो सेंस होता है वो भी काफी अच्छा देखा जा सकता है। नॉर्मली ये देखा जाता है कि यदि वृश्चिक लगन में शुक्र है तो ऐसे जो व्यक्ति होते हैं इनका प्रेम विवाह होने के चांसेस काफी ज्यादा बढ़ते हैं। उसी प्रकार रिलेशनशिप का ये जो होती है रिलेशनशिप वाली बात वो भी कंपलसरी इनके जीवन में होती है, तो ये बात इनमें देखी जा सकती है। अब यहाँ पर दो तीन बातें उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिए, क्योंकि वृश्चिक राशि में तीन नक्षत्र आते हैं, विशाखा, अनुराधा और ज्येष्ठा।
जिसमें कि अगर विशाखा या फिर ज्येष्ठा नक्षत्र में यदि शुक्र है और ऐसा शुक्र, शुक्र जो है किसी अन्य पापग्रह के युति केंद्र प्रतियोग में होगा तो विवाह सुख मिलने के चांसेस बहुत ही कम बनते हैं। तो इसके ऊपर थोड़ा सा आपको ध्यान देना होगा। लेकिन मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो ये जो शुक्र है, ये शुक्र काफी ज्यादा शुभ फलदायी माना जाता है। उनके, उनका जो भी सौंदर्य है या फिर उनका जो भी व्यक्तित्व है उसके हिसाब से। उसी प्रकार इस शुक्र के साथ यदि रवि है तो इनका जो, इनका जो पूरा जो व्यक्तित्व होता है वो काफी ज्यादा अट्रैक्टिव होता है, तो ये बात देखी जाती है। लेकिन अगर इस शुक्र के साथ बुध है, क्योंकि रवि और बुध इस शुक्र के इर्द गिर्द या फिर इस शुक्र के साथ होने की संभावना ज्यादा बनती है। तो यदि बुध है तो स्वास्थ्य के बारे में समस्याएं हो सकती है, लेकिन शुक्र के बारे में देखा जाए तो इनका जो व्यक्तित्व होता है वो काफी अच्छा देखा जा सकता है। अब हम चर्चा करेंगे कि शुक्र यदि आपके द्वितीय भाव में होगा, मतलब धनु राशि में यदि शुक्र होगा, तो इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात, ऐसे जो व्यक्ति होते हैं इनकी जो वाणी होती है वो काफी अच्छी होती है। उसी प्रकार इनका जो सेंस ऑफ ह्यूमर होता है वो भी काफी अच्छा देखा जा सकता है। इसी प्रकार ऐसे जो व्यक्ति होते हैं खान पान के काफी ज्यादा शौकीन देखे जा सकते हैं, लेकिन इनकी वाणी का काफी अच्छे होते हैं, मतलब समाज में इनकी जो पूरी जो इमेज होती है वो का, वो भी काफी अच्छे देखी जा सकती है। लोगों से कैसे बोलना है, किस तरह से बोलना है, इसके बारे में इनके मालूमात भी काफी अच्छे देखे जा सकते हैं। उसी प्रकार इनकी शिक्षा के जो स्तर होता है वो भी काफी अच्छा देखा जा सकता है, इंटेलेक्ट लेवल भी काफी अच्छी देखी जा सकती है। लेकिन इस यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण बात होती है विवाह सुख के बारे में, क्योंकि आपका जो सप्तमेश है और व्ययेश है जो कि विवाह सुख के लिए महत्वपूर्ण होता है वो आपके द्वितीय भाव में होता है। सप्तम भाव से अष्टम भाव में यह सप्तमेश होने के कारण विवाह सुख में बाधा ला सकता है। वैसे भी देखा जाए तो धनु राशि का शुक्र शत्रु राशि में है, मतलब गुरु की राशि में है, तो वो नॉर्मली शुभ फलदायी माना नहीं जाता। उसी प्रकार यदि यह जो शुक्र है, यह शुक्र यदि मूल नक्षत्र में होगा, क्योंकि धनु राशि में तीन नक्षत्र आते हैं, मूल, पूर्वाषाढ़ा और उत्तराषाढ़ा। तो यदि मूल नक्षत्र में यदि शुक्र है तो आपको विवाह सुख मिलने के जो चांसेस है वो बहुत ही कम बनते हैं। यहाँ पर दो तीन बातें हैं उस, उसके बारे में अनुभव आ सकता है। विवाह सुख में बाधा आ सकती है या फिर लैंगिक सुख में भी बाधा आ सकती है, मतलब आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनसे लैंगिक सुख मिलना या फिर कम मिलना या फिर आप में किसी लैंगिक विकार होना, ये बातें हो सकती है। उसी प्रकार ये जो बातें हैं संतान सुख में भी ये बातें दिखाई दे सकती है। तो ये बात होती है। तो कुल मिला के देखा जाए तो यह जो शुक्र यदि मूल नक्षत्र में और किसी अन्य पाप करके युति केंद्र प्रतियोग में होगा तो विवाह सुख मिलने के जो चांसेस है थोड़े कम बनते हैं, लेकिन आर्थिक जो स्तर है वो काफी अच्छा देखा जा सकता है। वैसे भी देखा जाए अमूमन तौर पर तो जो शुक्र जो यदि आपके द्वितीय चतुर्थ, मतलब द्वितीय चतुर्थ पंचम भाग्य या फिर लाभ भाव में होगा तो आपको जो पैसे का जो सुख है, आर्थिक जो स्तर है वो नॉर्मली काफी अच्छा देखा जा सकता है। अब हम चर्चा करेंगे कि यदि ये जो शुक्र है ये शुक्र आपके तृतीय भाव में होगा, तृतीय जो भाव भाव है इसे पराक्रम भाव कहते हैं और पराक्रम भाव में नॉर्मली जो पाप ग्रह होते हैं वो सबसे महत्वपूर्ण होते हैं, क्योंकि आपको अगर यदि पराक्रम करना है, जीवन में आगे बढ़ना है तो दमखम होना चाहिए, आप में ऊर्जा होनी चाहिए। तो ये जो बातें हैं ऊर्जा वाली बात या फिर दमखम वाली बात, वो जो बात है वो अशुभ ग्रह से हमें ज़्यादा मिलती है, जैसे कि मंगल है, शनि है या फिर रवि है, इनसे ज़्यादा मिलते हैं। अगर तृतीय भाव में शुभ ग्रह है जैसे कि शुक्र, चंद्रमा, गुरु, तो आपको ऐसी जो बात है वो थोड़ी कम मिलती है। अब यहाँ पर दो तीन बातें उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक है, क्योंकि यह जो शुक्र है, यह शुक्र आपका व्यय है, सप्तमेश है, तो ऐसे जो व्यक्ति होते हैं इनका घूमना फिरना ज्यादा हो सकता है। उसी प्रकार उनके जो वैवाहिक जोड़ीदार है वो उनसे उनको काफी अच्छी मदद वगैरह मिल सकती है। बाहर गाँव जा, जाना या फिर फॉरेन, जो आमतौर पर यह प्रश्न पूछा जाता है फॉरेन रिटर्न्स वगैरह, तो ये भी बातें हो सकती है यदि शुक्र आपके तृतीय भाव में होगा। भाई बहनों का सुख भी यहाँ पर अच्छा मिल सकता है। अब यहाँ पर एक बात है, शुक्र यदि आपके मकर राशि में है तो अगर आपका लव मैरिज होता है तो सामने वाला जो व्यक्ति है वो डिफरेंट कास्ट या फिर कम्युनिटी का हो सकता है, या फिर आप दोनों में उम्र का या फिर या फिर फाइनेंशियल स्टेटस या फिर एजुकेशन वाइज ऐसे कोई डिफरेंसेस दिखाई दे सकते हैं। तो कुल मिला के देखा जाए तो ऐसा जो शुक्र है वो मोटे तौर पर अशुभ फलदायी माना जाएगा, क्योंकि ऐसे जो व्यक्ति होते हैं खुद के बलबूते पर आगे नहीं बढ़ते, हमेशा किसी ना किसी प्रकार के इनको सपोर्ट चाहिए, मतलब खुद के बलबूते पर वो आगे बढ़ नहीं पाते। अब हम चर्चा करेंगे कि यदि शुक्र जो है ये शुक्र आपके चतुर्थ भाव में होगा। देखिए, शुक्र यदि चतुर्थ भाव में होगा तो मैंने इसके पहले भी कहा कि जो शुक्र है वो चतुर्थ भाव में बहुत ही शुभ फलदायी माना जाता है, क्योंकि ये जो भाव है उसका खुद का भाव है और चतुर्थ भाव से आपको गृह सुख या फिर माँ का सुख मिलना, यह बातें देखी जा सकती है। यहाँ पर दो तीन बातें उस पर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक है। देखिए, चतुर्थ भाव में शुक्र होगा तो आपको अधिभौतिक सुख सभी प्रकार के मिल सकते हैं और पहले से ही सभी प्रकार के, मतलब गा, गाड़ी या फिर बंगला, ये सभी बातें जो है अधिभौतिक सुख से रिलेटेड वो सभी आपको मिल सकते हैं। इनके घर में सभी प्रकार के आधुनिक सुख सुविधाएं उपलब्ध होती है। लेकिन यहाँ पर दो तीन बातें उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक है। देखिए, माँ का सुख मिलना या न मिलना, यह यहाँ जो बुध, यह जो शनि है, मतलब ये शनि की राशि है, ठीक है, जो कुंभ राशि है वो शनि की राशि है, तो शनि आपके कुंडली में किस प्रकार से है इस पर डिपेंड करेगा कि डिपेंड करेगा कि आपको माँ का सुख मिलना है या नहीं, या माँ के साथ आपके जो रिलेशन है वो किस प्रकार के होंगे। लेकिन यहाँ पर अगर शुक्र होगा तो आपको सभी प्रकार के आर्थिक सुख जो है वो मिल सकते हैं, जो कि काफी अच्छी बात होगी। तो कुल मिला के देखा जाए तो शुक्र जो कि आपके चतुर्थ भाव में होगा वो शुभ फलदायी साबित होगा। आपके अंतस्थ जो दिन होते हैं, मतलब बुढ़ापे के जो दिन होते हैं, वो भी काफी अच्छी तरीके से हो सकते हैं। तो अनुमान तौर पर यह भी प्रश्न पूछा जाता है तो शुक्र यदि आपके चतुर्थ भाव में होगा तो आपको विवाह सुख भी काफी अच्छा मिल सकता है। लेकिन यहाँ पर जो शनि का जो मामला है वो भी देखना काफी आवश्यक था, क्योंकि कोई भी ग्रह किसी भी राशि में जब भी जाता है तो उस राशि का जो स्वामी है वो कुंडली में किस प्रकार से है वो देखना ज्यादा महत्वपूर्ण होता है। उसके बाद ही कुछ मूल्यमापन उस ग्रह के बारे में हम कर सकते हैं। लेकिन मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो चतुर्थ भाव का जो शुक्र है वो आर्थिक स्तर से आपको सभी प्रकार के आर्थिक सुख देने की संभावना काफी अच्छी बनती है। अब इसके बाद हम चर्चा करेंगे शुक्र यदि आपके पंचम भाव में होगा। देखिए, पंचम भाव का जो शुक्र होता है वो नॉर्मली हम कहते हैं यहाँ, मतलब अगर वृश्चिक लगन है तो पंचम भाव का जो शुक्र होता है वो मीन राशि का शुक्र होता है। और हम सुनते हैं, पढ़ते भी हैं कि जो मीन राशि का जो शुक्र होता है वो उच्च का होता है, सभी प्रकार के सुख मिलते हैं। देखिए, सभी प्रकार के सुख तो आपको मिलेंगे, अधिभौतिक सुख मिलेंगे। उसी प्रकार ऐसे जो व्यक्ति होते हैं कला के क्षेत्र में भी आगे आगे जा सकते हैं। खास करके यहाँ का जो पंचम भाव है वो कला के क्षेत्र में काफी ज्यादा ज्यादा आगे बढ़ सकता है। किसी न किसी प्रकार के छोटे हो या बड़े का बड़ा बड़ी जो कला है या फिर कलाकार ऐसे व्यक्ति हो सकते हैं। हालांकि समाज के सामने बहुत ज्यादा प्रोफेशनली आ, आ नहीं सकते, लेकिन कई प्रकार की जो कला है वो इनमें हो सकती है। और सबसे महत्वपूर्ण बात, ऐसे जो व्यक्ति होते हैं शिक्षा के मामले में काफी आगे बढ़ सकते हैं। तो ये जो सभी बातें हैं वो शुक्र से दी जा सकती है। लेकिन यह जो शुक्र है वो आपको विवाह सुख देगा या नहीं, इसके बारे में प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि मीन राशि का जो शुक्र है वो उस विवाह सुख के लिए कारक नहीं माना जाता, यदि भी वो उच्च राशि का है। लेकिन यहाँ पर देखिए, शुक्र यदि आ, मतलब आ, मीन राशि में उच्च का होता है, लेकिन मीन जो राशि है वो गुरु की राशि है, तो संपूर्णतः जो शुक्र है वो शुभ फलदायी नहीं माना जाता। शुक्र के जो कोर वैल्यू है, जो मूलभूत गुणधर्म है विवाह सुख का, वो मिलना थोड़ा सा कठिन हो जाता है। और खास करके इस शुक्र के साथ किसी अन्य ग्रह के पाप ग्रह के यदि केंद्रीय युति प्रतियोग होगा तो भी वो जो विवाह सुख है वो मिलने की संभावना काफी कम बनती है। तो ये बात होती है। दूसरी ज्यादा महत्वपूर्ण बात, ऐसे जो मतलब यदि आपके पंचम भाव में मीन राशि का यदि शुक्र है तो आपका प्रेम विवाह होने के चांसेस काफी ज्यादा बनते हैं। अब हम चर्चा करेंगे कि यदि शुक्र आपके षष्ठ भाव में होगा, शुक्र यदि षष्ठ भाव में होगा और ऐसी यदि कुंडली किसी महिला की होगी तो उनको स्वास्थ्य के बारे में परेशानी हो सकती है। खास करके जो गायनेक कॉम्प्लिकेशन जिसे हम कहते हैं उस प्रकार की परेशानी, मतलब स्त्री वर्ग से रिलेटेड जो भी व्याधियां होती है वो व्याधियां होने के चांसेस काफी ज्यादा बनते हैं। ऐसे जो व्यक्ति होते हैं थोड़ा सा फैशनेबल होते हैं, आधुनिक फैशन पर ज्यादा डिपेंड करते हैं, थोड़ा सा डार्क फैशन करना पसंद करते हैं। उसी प्रकार रहन सहन भी इनका काफी अच्छा देखा जा सकता है। खास करके यदि मेष राशि का शुक्र है तो उनके मल्टीपल रिलेशनशिप हो सकते हैं। और सबसे महत्वपूर्ण बात जिसे हम प्रेम विवाह कहते हैं या फिर लव मैरिज होने के चांसेस काफी ज्यादा बनते हैं। उसी प्रकार पुरुषों की यदि कुंडली है जिसमें कि षष्ठ भाव में मेष राशि का शुक्र होगा तो थोड़ा सा किडनी से रिलेटेड जो भी व्याधियां हैं वो होने के चांसेस काफी ज्यादा बनते हैं। देखिए जो शुक्र है, शुक्र के लिए षष्ठ स्थान बिल्कुल भी शुभ फलदायी माना नहीं जाता। उसी प्रकार ऐसे जो व्यक्ति होते हैं जहां पर काम करते हैं, नौकरी करते हैं या फिर व्यवसाय करते हैं, वहां पर के जो सहकर्मी होंगे उनमें जो महिला वर्ग होंगे उनसे आपको बचना होगा, उनसे आपको तकलीफ हो सकती है। अब यहाँ पर यह जो शुक्र है यह यदि कृतिका नक्षत्र में है या फिर इस शुक्र के साथ किसी अन्य पाप ग्रह का युति केंद्र प्रतियोग होगा तो फिर विवाह सुख मिलना बहुत ही कम होता है। अब हम चर्चा करेंगे कि यदि शुक्र आपके सप्तम भाव में होगा। देखिए सप्तम भाव जो है, यहाँ पर जो सप्तम भाव में जो राशि आती है वो भी वृषभ है, मतलब शुक्र की राशि है। तो यहाँ पर यदि शुक्र है तो अमूमन तौर पर हम ऐसे मान के चलते हैं कि ऐसा जो शुक्र है वो शुभ फलदायी होगा विवाह सुख के लिए। यह कई मायने में सही भी है, लेकिन यहाँ पर आपको नक्षत्र देखना बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि यहाँ पर मतलब वृषभ राशि में, वृषभ राशि के जो पहले दस जो डिग्रीज है वह दस डिग्री कृतिका नक्षत्र के आते हैं। तो यदि कृतिका नक्षत्र में है शुक्र तो जो आपके वैवाहिक जोड़ीदार है उनका जो रंग रूप है वो काफी अच्छा होगा, लेकिन विवाह सुख मिलने के चांसेस बहुत ही कम बनते हैं। तो इसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। या फिर आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनको कई प्रकार के व्याधियां वगैरह होने की संभावना काफी बनती है। तो यहाँ पर यदि कृतिका नक्षत्र का शुक्र है तो विवाह सुख में आपको समस्याएं देख सकता है। लेकिन यदि रोहिणी या फिर मृग नक्षत्र में शुक्र है तो विवाह सुख में कोई बड़ी प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस नहीं आएगी। लेकिन यहाँ पर फिर से मैं एक बात कहना चाहूंगा कि ऐसा जो शुक्र है वह किसी अन्य पाप ग्रह के केंद्र, केंद्र प्रतियोग में न हो तो ही ऐसी बात हो सकती है। मैं उदाहरण के तौर पर एक बात कहना चाहूंगा कि यहाँ पर यदि आपका वृषभ राशि का शुक्र है और आपके चतुर्थ भाव में यदि मंगल है और मंगल यदि शुक्र के साथ दृष्टि अधिष्ठित केंद्र योग कर रहा है तो भी आपको विवाह सुख मिलना काफी कम होता है। तो इन चीजों पर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक है, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ यदि आप यहाँ पर हम शुक्र के जैसे बात, बात कर रहे हैं कि शुक्र यदि स्वयं की राशि में है तो विवाह सुख मिलेगा, ऐसा मान लेना, सीधे सीधे मान लेना थोड़ा सा कठिन होता है, क्योंकि आपको फिर नक्षत्र देखना आवश्यक है। उसी प्रकार इस शुक्र के साथ किसी अन्य पाप ग्रह के युति केंद्र प्रति किस प्रकार के है वह देखना ज्यादा आवश्यक है। इस शुक्र की जो डेली जो मोशन होता है, डेली की जो मूवमेंट होती है, दैनिक जो गति होती है वो किस प्रकार की है, क्योंकि शुक्र की जो दैनिक गति है वो मैक्सिमम ज्यादा से ज्यादा एक अंश, एक डिग्री तेरह कला तक है। तो वो जो उसकी दैनिक गति है वो कितनी है वो भी देखनी ज्यादा आवश्यक है। उसी प्रकार यह जो शुक्र है वो नवमांश कुंडली में किस प्रकार का है, क्योंकि विवाह सुख के लिए नवमांश कुंडली देखना बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण होता है। तो इन सभी पैरामीटर्स को देखकर आपको ये तय करना होता है कि आपको विवाह सुख किस प्रकार का मिल सकता है। तो सिर्फ और सिर्फ यदि सप्तम भाव में वृषभ राशि का शुक्र होगा तो सब कुछ अच्छा होगा ऐसा मान के चलना थोड़ा सा कठिन है। अब हम चर्चा करेंगे कि यदि शुक्र आपके अष्टम भाव में होगा।
देखिए, अष्टम भाव का जो शुक्र है वो मिथुन राशि का शुक्र होता है और अष्टम भाव जो है वो मृत्यु का भाव भी होता है। तो यहाँ पर शुक्र यदि अष्टम भाव में है तो यहाँ पर आपको मिलने वाले जो इन लॉज रहेंगे, ससुराल के जो व्यक्ति रहेंगे या फिर जो ससुराल होगा वो काफी ज्यादा वेल्दी होगा, उनके पास पैसे वगैरह जो बातें हैं वो काफी अच्छे तरीके से होते हो सकती है। यहाँ पर ये जो बात है वो पॉजिटिव भी है। और यदि मिथुन राशि का शुक्र है तो आपको विवाह सुख या फिर आपका जो विवाह है वो प्रेम विवाह होने के चांसेस काफी ज्यादा बनते हैं। लेकिन थोड़ा सा आपको स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना आवश्यक है। यहाँ पर एक बात मैं कहना चाहूंगा कि यदि आपके कुंडली में अष्टम भाव में यदि मिथुन राशि का शुक्र है तो अगर आपने कहीं से लोन वगैरह लिया है तो वो बात जो है वो आपके लिए प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस वाली हो सकती है। बस आपको उसी के ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक है। अब हम चर्चा करेंगे कि शुक्र यदि आपके भाग्य भाव में होगा, शुक्र यदि आपके भाग्य भाव में होगा तो जो सप्तमेश है वो आपके भाग्य भाव में आता है, व्ययेश जो है वो आपके भाग्य भाव में आता है। अब ये जो शुक्र है वह शुभ फलदायी होता है, आपको विवाह सुख भी काफी अच्छा मिल सकता है। या यहाँ पर इस कर्क राशि में करीबन तीन नक्षत्र आते हैं, पुनर्वसु, पुष्य और आश्लेषा। यहाँ पर जो आश्लेषा नक्षत्र में यदि शुक्र है तो विवाह सुख में छोटी मोटी बाधाएं आ सकती है। लेकिन यहाँ पर एक जो बात है वो थोड़ी सी अलग से होती है। अमूमन तौर पर यह प्रश्न पूछा जाता है कि विवाह के बाद मेरी परिस्थिति, खास करके महिलाओं से ये प्रश्न पूछा जाता है या फिर कभी-कभी पुरुषों के द्वारा भी पूछा जाता है कि शादी होने के बाद या फिर विवाह होने के बाद जो परिस्थिति है उसमें बदलाव आएगा, या मतलब सकारात्मक बदलाव आएगा या नहीं। तो इस प्रकार की यदि योग है, मतलब आपका यदि सप्तमेश यदि भाग्य भाव में है तो, और खास करके शुक्र यहाँ पर जैसे कि सप्तम भाव में जो राशि है वो वृषभ राशि है, तो सप्तमेश यदि भाग्य भाव में कर्क राशि का है शुक्र, तो विवाह के बाद आपका जो जीवन है वो काफी सकारात्मक रूप से आगे बढ़ सकता है। आपकी जो परिस्थितियां है, फाइनेंशियल जो स्टेटस है वो काफी अच्छा हो सकता है। उसी प्रकार आप बाहर भी जाने के चांसेस काफी ज्यादा बनते हैं। तो ये बातें हैं वो हो सकती है यदि आपका जो शुक्र है वो आपके भाग्य भाव में है, क्योंकि आपका जो व्यय है वो भी आपके भाग्य भाव में आता है। तो इसलिए ऐसे देखा जाए तो ये जो पर्टिकुलर एस्पेक्ट है सप्तमेश आपके भाग्य भाव में, मतलब शुक्र यदि आपके भाग्य भाव में कर्क राशि का होगा तो वो काफी ज्यादा शुभ फलदायी माना जाएगा, जो कि काफी अच्छी बात है। उसी प्रकार आपका बाहर गाँव जाना या फिर प्रदेश गमन जिसे हम कहते हुए वो, वो भी हो सकता है। उसी प्रकार ऐसे जो व्यक्ति होते हैं वो धार्मिक आध्यात्मिक क्षेत्र में भी रुचि रखते हैं। तो मो-, मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो ये जो शुक्र है वो आपके लिए शुभ फलदायी माना जाएगा। अब हम चर्चा करेंगे कि यदि शुक्र आपके दशम भाव में होगा तो यहाँ पर जैसे आप देख सकते हो जो शुक्र यदि आपके दशम भाव में होगा तो वह सिंह राशि का शुक्र माना जाता है। अब यहाँ पर मैं और एक ये, ये बात कहना चाहूंगा कि ये जो भाव है वो उदित गोलार्ध में आता है या फिर इसे कर्म स्थान भी कहते हैं। तो कर्म स्थान पे हमेशा अमूमन तौर पर देखा जाए तो जो अशुभ ग्रह या फिर जिसे हम पाप ग्रह कहते हैं वो अगर हो गए तो वो काफी ज्यादा शुभ फलदायी होते हैं, क्योंकि यहाँ पर होता है कि आपको खुद को प्रूव करना होता है, दुनिया से दो हाथ करके आगे बढ़ना होता है। यहाँ पर आपकी जो कार्य शक्ति है वो काफी महत्वपूर्ण होती है, आपकी जो एम्बिशन है, हार्ड वर्किंग है, वो देखनी ज्यादा आवश्यक होती है। आप में जो ब्रेवरी है वो देखनी ज्यादा आवश्यक होती है। जैसे कि हमने तृतीय भाव के बारे में भी कहा कि वह इस भाव को हम पराक्रम भाव कहते हैं, तो उसी प्रकार यह जो दशम भाव में है, दशम भाव है, यहाँ पर भी दमखम होना काफी ज्यादा आवश्यक होता है। तो यहाँ पर यदि पाप ग्रह होंगे तो वो जो बात है वो हो सकती है, लेकिन शुक्र जो है वो एक स्त्री ग्रह है और शुभ ग्रह है, तो शुक्र जो है वो दशम स्थान में इतना शुभ फलदायी माना नहीं जाता, इस लिहाज से कि ऐसे जो व्यक्ति होते हैं वो किसी अन्य व्यक्ति के सपोर्ट से ही आगे बढ़ते हैं। और नॉर्मल इनका जो क्षेत्र होता है वो ऑफिस या फिर ऐसे मतलब कला का क्षेत्र, ऐसे ही क्षेत्र में वो काफी आगे बढ़ सकते हैं। हालांकि वो शुभ फलदायी होता है, लेकिन मोटे तौर पर जिसे हम कहते हैं कि किसी पुरुष के कुंडली में ऐसे योग होना थोड़ा सा इतना नॉर्मल ना कहा नहीं जाता या फिर शुभ फलदायी माना नहीं जाता। अब यहाँ पर यदि सिंह राशि का यदि शुक्र है तो इसमें सबसे महत्वपूर्ण बात होती है कि आपको विवाह सुख में यह जो शुक्र है वो बाधा लेके आ सकता है। विवाह सुख मिलना करीबन कठिन होता है, खास करके मघा नक्षत्र का शुक्र है या फिर इस शुक्र के साथ किसी अन्य पाप ग्रह का युति केंद्र प्रतियोग होगा तो विवाह सुख में काफी ज्यादा बाधाएं आ सकती है। तो कुल मिला के देखा जाए तो ये जो शुक्र है, ये शुक्र यदि आपके दशम भाव में सिंह राशि का होगा तो वो शुभ फलदायी माना नहीं जाता। अब हम चर्चा करेंगे कि यदि शुक्र आपके लाभ भाव में है तो लाभ भाव में जो शुक्र है वो कन्या राशि का शुक्र होता है। तो शुक्र यदि लाभ, जैसे मैंने शुरुआत में कहा कि यदि शुक्र आपके द्वितीय भाव में, चतुर्थ भाव में, पंचम भाव में, भाग्य भाव में और लाभ भाव में होगा तो किसी भी राशि में होगा तो वो शुभ फलदायी माना जाता है। खास करके लाभ भाव में होगा तो आपके जो मित्र परिवार है उनसे आपको काफी अच्छी मदद मिल सकती है, कहीं ना कहीं से आपको लाभ मिलते रहेंगे। मतलब पैसे के मामले में बहुत ज्यादा आप बहुत ज्यादा रईस रहोगे या फिर बहुत ज्यादा वेल्दी ऐसा नहीं है, कहीं ना कहीं से आपको पैसे मिलते रहेंगे। तो ये बात इनमें इसमें इस शुक्र में खासी देखे जा सकते हैं। उसी प्रकार आपके जो मित्र परिवार है उनसे आपको काफी अच्छी मदद भी मिल सकती है। खास करके आपके मित्र परिवार में जो महिला सदस्य रहेंगे उनसे आपको काफी अच्छी मदद या फिर सलाह मिल सकती है। आपके जो फ्रेंड सर्कल रहेंगे वो भी काफी अच्छे हो सकते हैं। अब यहाँ पर फिर से एक बात मैं कहना चाहूंगा कि कन्या राशि का जो शुक्र है वो विवाह सुख के लिए शुभ फलदायी माना नहीं जाता, खास, खास करके यदि चित्रा नक्षत्र में है या फिर इस शुक्र के साथ किसी अन्य ग्रहों का, पाप ग्रहों का यदि युति के अंदर प्रतियोग होगा तो फिर वह शुभ फलदायी माना नहीं जाएगा। अब हम चर्चा करेंगे कि यदि शुक्र आपके व्यय भाव में है, वृश्चिक लगन के लिए शुक्र यदि व्यय भाव में होता है तो वह स्वयं के राशि हो, में होता है, मतलब तुला राशि में होता है। तो तुला राशि का शुक्र यद्यपि वो स्वयं के राशि में है लेकिन वो लेकिन फिर भी वो शुभ फलदायी माना नहीं जाता। विवाह सुख में बाधाएं लेके आ सकता है, विवाह सुख में प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं, बहुत मोटे तौर पर नहीं, लेकिन छोटे मोटे तौर पर होती है। और खास करके इस शुक्र के साथ किसी अन्य पाप ग्रह का यदि युति के अंदर प्रतियोग होगा तो फिर प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशंस काफी ज्यादा बढ़ सकते हैं। आपको उसके ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक है। लेकिन ये जो शुक्र है, ये शुक्र आपको धार्मिक या फिर आध्यात्मिक मार्ग पे ज्यादा इंटरेस्ट लेके आ सकता है, तो ये बात होती है। उसी प्रकार ऐसे जो व्यक्ति होते हैं इनका परदेश गमन होना करीबन तय होता है और इस शुक्र के साथ यदि मंगल है तो आपका परदेश गमन कंपलसरी होगा और वहां पर की सिटीजनशिप मिलना, ऐसे जो प्रश्न होते हैं तो वो भी मिल सकती है और आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार उनके साथ आपका बाहर जाना हो सकता है। तो कुल मिला के देखा जाए तो ये जो शुक्र है वो शुभ फलदायी भी है, अशुभ फलदायी भी है। कई लोग ऐसे पूछते भी हैं कि मुझे आध्यात्मिक शांति मिलेगी या भी नहीं, या फिर मेरे आध्यात्मिक जो बातें किस प्रकार से। तो यदि आपका जो शुक्र है वो आपके यदि व्यय भाव में होगा और स-, अ, मतलब किसी अन्य पाप ग्रह से दूषित ना हो तो फिर आपके लिए आध्यात्मिक या फिर धार्मिक वाली जो बातें हैं उसमें काफी ज्यादा उन्नति कर सकते हो। तो दोस्तों ये था Vrischik Lagn के लिए शुक्र का हर एक स्थान में या फिर हर एक राशि में इसका जो प्रभाव होगा वो किस प्रकार का हो सकता है, इस विषय पर चर्चा। आपको ये वीडियो कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना और अपना जो चैनल है Brahmandsiddhi Astro, इसे भी लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।